Hello friends, welcome to my channel My Unique Academy. Friends, मैं आपको पढ़ा रहा था English grammar, और English grammar मैंने आपको पहले बता दिया था, from basic to advance level तक मैं पढ़ाऊंगा। सभी वनडे कंपटीशन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जहाँ कहीं भी English सिलेबस है, English से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप पढ़ सकते हैं, चाहे S S C G L हो, सी एच एस एल हो, एन डी ए हो, आर ए एस हो, यू पी एस सी हो या other one day competitive exams है, तो आप पढ़ सकते हैं, सभी के लिए उपयोगी है। ओके, ये जो क्लासेस हैं सभी के लिए उपयोगी रहेंगी। तो मैं आपको फ़िलहाल syntax पढ़ा रहा था और syntax में मैंने काफ़ी वीडियो बना दिए हैं, यानी पाँच छः वीडियो लगभग बन चुके हैं, तो उनको आप देख लीजिए। और चलिए देखते हैं आज का टॉपिक क्या है। छोटे छोटे कुछ टॉपिक बचे हैं, इनको मैं एक दो वीडियो में समाप्त करके syntax आपका कंप्लीट करा दूंगा। तो आज मैंने तीन चार टॉपिक लिए हैं छोटे छोटे। तो पहला जो टॉपिक है वो है नॉट ओनली बट। ओके, कहीं कहीं नॉट ओनली बट आल्सो लिखा होता है, तो आप नॉट ओनली बट लिखेंगे फिर भी सही माना जाएगा, और नॉट ओनली बट आल्सो लिखेंगे तो भी सही माना जाएगा। तो जब दो सब्जेक्ट्स को नॉट ओनली बट के द्वारा जोड़ा जाता है तो वर्ब के नंबर और पर्सन अंतिम सब्जेक्ट के अनुसार होते हैं। इसका क्या मतलब, पहले इन लाइन का मतलब समझ लीजिए। यानी जब दो सब्जेक्ट हैं, मान लीजिए सब्जेक्ट दो हैं, या नाउन या प्रोनाउन कुछ भी हैं, वो सब्जेक्ट हैं लेकिन दो हैं, और उनको नॉट ओनली बट आल्सो के द्वारा या बट के द्वारा जोड़ दिया गया, तो वर्ब जो आएगा वो अंतिम सब्जेक्ट के अनुसार आएगा। अगर अंतिम सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर रहेगा, अंतिम सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल रहेगा। बहुत आसान है। जैसे एग्जांपल देखिए, not only India but all countries are in trouble. तो यहाँ पर दो नाउन हैं, एक तो इंडिया और एक कंट्री। तो कंट्रीज़ यानी कंट्री जो है ये प्लूरल है, कंट्रीज़ है, और इंडिया सिंगुलर है। नॉट ओनली बट के द्वारा अलग किए गए, यानी जुड़े हैं, सॉरी, इंडिया और कंट्रीज़ नॉट ओनली बट के द्वारा जुड़े हैं। तो अब भाई हमें वर्ब का यूज़ करना है, तो अब वर्ब हम इंडिया के अनुसार यूज़ करें या फिर कंट्रीज़ के अनुसार यूज़ करें, एक समस्या है। तो इतना ध्यान रखिए कि जो वर्ब यूज़ किया जाता है ऐसी स्थिति में तो बाद में आने वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार यूज़ किया जाता है। ओके, तो not only India but all countries are in trouble, is नहीं यूज़ करेंगे। अगर यू इज़ यूज़ कर देंगे तो फिर हम गलत हो जाएंगे, क्योंकि अंतिम सब्जेक्ट जो है कंट्री है और कंट्री प्लूरल है यानी कंट्रीज़ है, तो हमने आर का यूज़ कर दिया। दूसरा सेंटेंस भी इसी प्रकार है, not only he but also या but all his friends were arrested. न केवल वो बल्कि उसके सभी दोस्त भी गिरफ्तार कर लिए गए।
तो नॉट ओनली बट के द्वारा दो सब्जेक्ट जोड़े गए हैं, ही और कौन है, ऑल हिज फ्रेंड्स। लेकिन हमने वर का यूज़ किया, वास का यूज़ नहीं किया। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स प्लूरल है और मैंने बताया जो अंतिम सब्जेक्ट होता है यानी बाद में जो सब्जेक्ट होता है उसी के अनुसार वर्ब का यूज़ करते हैं। अगर फ्रेंड यहाँ पर सिंगुलर होता तो वास का यूज़ कर देते, लेकिन यहाँ फ्रेंड्स प्लूरल है तो हमने यहाँ पर वर का यूज़ किया। Nothing but plus noun, okay. कभी कभी ऐसे सेंटेंस आपको देखने को मिल जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। तो देखिए ऐसे वाक्यों में कौन से वर्ब का यूज़ करें हम, सिंगुलर या प्लूरल। अभी देखिए पढ़िए, ऐसे वाक्य में नथिंग बट के बाद कोई सिंगुलर या प्लूरल नाउन आता है पर वाक्य का वर्ब सदा सिंगुलर रहता है। जैसे nothing but snow is seen, nothing but trees is seen. यहाँ पर जो दूसरा सेंटेंस देखिए, यहाँ पर जो सीन है यस डबल ई एन होना चाहिए। ओके, जो ऊपर वाला सीन है वही नीचे वाला होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर मिस्टेक है। तो nothing but snow is seen, nothing but trees is seen. तो देखिए यहाँ पर ये एक जगह सिंगुलर है यानी स्नो है सिंगुलर नाउन, और दूसरी जगह दूसरे सेंटेंस में ट्रीज है यानी प्लूरल नाउन है, लेकिन हमने वर्ब हमेशा सिंगुलर ही यूज़ किया है। क्यों? क्योंकि वास्तव में यहाँ पर स्नो और ट्री सब्जेक्ट है ही नहीं। सब्जेक्ट कौन है? नथिंग। ओके, यहाँ पर सब्जेक्ट नथिंग है और नथिंग सब्जेक्ट है, ये हमेशा सिंगुलर रहता है नथिंग, और इसलिए हमने सिंगुलर वर्ब का यूज़ किया। वही लिखा है, ऐसे में सब्जेक्ट नथिंग होता है, ना कि बट के बाद आने वाला नाउन। ओके, तो बट के जो बाद में आया है जैसे स्नो, ट्रीज, ये नाउन नहीं है, हमें इनके अनुसार नहीं यूज़ करना है वर्ब, हमें नथिंग के अनुसार यूज़ करना है, और नथिंग हमेशा सिंगुलर होता है और उसके बाद हमेशा सिंगुलर वर्ब का यूज़ किया जाता है। तो वही लिखा है, ऐसे वाक्यों में नथिंग बट के बाद कोई सिंगुलर या प्लूरल नाउन आता है पर वाक्य का वर्ब सदा सिंगुलर रहता है, भले ही उसके बाद बट के बाद सिंगुलर नाउन या प्लूरल नाउन है, लेकिन वर्ब हमेशा सिंगुलर ही रहता है, क्योंकि मैंने आपको बताया जो असली सब्जेक्ट होता है वो नथिंग होता है, ना कि बट के बाद आने वाला नाउन प्रोनाउन। ओके, आसान था, आप समझ गए होंगे। अब ये जो आज का तीसरा पॉइंट है, ये quantity words and the verb. कुछ क्वांटिटी वर्ड्स होते हैं जैसे मच, मोर, लिटिल, लेस, ये एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी कहे जाते हैं क्योंकि ये किसी मात्रा को दर्शाते हैं। जैसे लिखा है जिनसे वस्तु की क्वांटिटी यानी परिणाम का बोध होता है, परिणाम, ओके, मात्रा का। अतः वाक्य में सब्जेक्ट की भांति प्रयुक्त होने पर इनके साथ सदा सिंगुलर वर्ब का यूज़ किया जाता है। और जो मात्रा में जो चीज़ें आती हैं वो हमेशा सिंगुलर में होती हैं। आपको पता होगा कि जो चीज़ जैसे वा, वाटर या फिर कोई चावल है, एक किलो दो किलो मात्रा में तौले जाते हैं लीटर में, तो ये हमेशा सिंगुलर में होते हैं। ओके, तो much more little less adjective of quantity है, क्वांटिटी मतलब मात्रा, और ये जब सब्जेक्ट के स्थान पर आते हैं तो हमेशा वर्ब सिंगुलर ही होता है। जैसे not much has been done, तो हमने हैज़ का यूज़ किया, हैव का यूज़ नहीं किया। क्यों? क्योंकि मच सब्जेक्ट के स्थान पर आया है। अब देखिए दूसरा sentence, much more remains to be done, अब हमने रिमेन्स का यूज़ किया यानी सिंगुलर वर्ब का यूज़ किया, रिमेन का यूज़ नहीं किया। क्यों? क्योंकि मच मोर सब्जेक्ट स्थान पर आए हैं। ऐसे little has been done so far, तो यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट लागू है। लिटिल हमेशा अपने बाद सिंगुलर वर्ब को रखता है। क्यों? क्योंकि लिटिल एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी और क्वांटिटी हमेशा सिंगुलर होता है। ओके, क्वांटिटी हमेशा कैसा होता है? सिंगुलर, इसलिए हमेशा सिंगुलर वर्ब ही अपने साथ रखेगा। तो little has been done so far, not little have been done so far, गलत हो जाता। ये सब छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं जो आपको ध्यान में रखने चाहिए, यही से क्वेश्चन कंपटीशन एग्जाम में पूछ लिया जाता है। जैसे एक और है मल्टीप्लिकेशन एंड द वर्ब। तो मल्टीप्लिकेशन जो है, जैसे आपने देखा होगा मैथमेटिक्स में कभी-कभी ऐसा, अ, सेंटेंस रहता है, जैसे देखिए सिक्स टाइम्स फोर या ट्वाइस टू। मैथमेटिक्स में मल्टीप्लाई करने के लिए ऐसे वाक्य प्रयोग में आते हैं। जैसे पहला सेंटेंस है six times four is twenty four, यानी कि छः चौक चौबीस होता है। Okay, twice two is four, दो दूनी चार होता है। तो अब सिक्स टाइम्स फोर, अब हम यहाँ पर इज़ यूज़ करें, आर यूज़ करें, ये आपके मान लीजिए ऐसा सेंटेंस में दे दिया कंपटीशन, कंपटीशन एग्जाम में, तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि आर यूज़ करें या इज़। तो ये ध्यान रखिए, हालांकि यूज़ तो कर सकते हैं दोनों, यूज़ कर सकते हैं दोनों, मैं आपको बता दूं, मतलब सिंगुलर प्लूरल दोनों यूज़ कर सकते हैं। बट अगर जहाँ कंपटीशन या ग्रामर की बात आएगी, अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बैठे हैं, एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो आप हमेशा सिंगुलर का ही यूज़ कीजिए। इसलिए हमने यहाँ पर रेड में देखिए लिखा है, ऐसे वाक्यों में सिंगुलर वर्ब का यूज़ ज़्यादा अच्छा माना जाता है। कहने का मतलब यूज़ दोनों कर सकते हैं। अगर आप वैसे लैंग्वेज लिख रहे हैं, कोई किसी को लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, कैसे कहीं ऐसे सेंटेंस लिखना पड़ा क्वेश्चन के आंसर में, तो आप लिख सकते हैं अगर आप आंसर वगैरह लिख रहे हैं। लेकिन अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठे हैं तो वहाँ आपको हमेशा इज़ का यूज़ करना है। Six times four is twenty four, twice two is four, ऐसे बहुत सारे आते हैं। ओके, ये जो लास्ट कॉन्सेप्ट है आज का, there plus verb plus subject, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये क्वेश्चन, मतलब ये टॉपिक अगर आप समझ गए तो दूसरों को आप पूछ सकते हैं और वो कंफ्यूज हो जाएगा कि क्या यूज़ करें। तो देखिए, पढ़िए पहले इसको ध्यान से। दियर से आरंभ होने वाले वाक्यों का वर्ब असली सब्जेक्ट के अनुसार होता है। दियर से आरंभ होने वाले वाक्यों का जो वर्ब होता है, मान लीजिए कोई सेंटेंस है वो दियर से आरंभ होता है, तो उस वाक्य का, उस सेंटेंस का जो असली वर्ब होता है वो असली सब्जेक्ट के अनुसार होता है। अब असली सब्जेक्ट आपको यहाँ पहचानना पड़ेगा, प्रीपोजिशन के बाद आने वाले नाउन के अनुसार नहीं। ध्यान दीजिए, जो वर्ब आएगा वो असली सब्जेक्ट के अनुसार आएगा, ना कि जो प्रीपोजिशन के बाद नाउन प्रोनाउन आया है उसके अनुसार। और वह असली सब्जेक्ट कौन सा है? वह असली सब्जेक्ट वह नाउन या प्रोनाउन होता है जो प्रीपोजिशन, एडवर्ब, इन्फिनेटिव के पहले आता है। ध्यान दीजिए, असली सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब आएगा और असली सब्जेक्ट कौन होगा? असली सब्जेक्ट वह नाउन या प्रोनाउन होता है जो प्रीपोजिशन, एडवर्ब या इन्फिनेटिव के पहले आता है, ना कि बाद में। अगर बाद में आए तो वो असली नहीं है, वो नकली है, और नकली के अनुसार यूज़ नहीं करना है। यूज़ करना है असली सब्जेक्ट के अनुसार। असली सब्जेक्ट हमेशा प्रीपोजिशन, एडवर्ब या इन्फिनेटिव के पहले आता है। पहला सेंटेंस देखिए, there is a cup on the table. तो दियर से पहली बात तो ये सेंटेंस आरंभ हो रहा है यानी स्टार्ट हो रहा है, जो मैंने पहले आपको बताया। फिर आपको वर्ब यूज़ करना है, तो वर्ब मैंने बताया असली सब्जेक्ट के अनुसार यूज़ करना है। और यहाँ पर दो सब्जेक्ट है, मतलब दो नाउन है, एक तो कप है, एक टेबल। तो मैंने बताया ऑन प्रीपोजिशन है, ऑन के बाद वाले जो नाउन होते हैं उनके अनुसार नहीं यूज़ करना है, प्रीपोजिशन के पहले यानी ऑन के पहले जो नाउन है उसी के अनुसार यूज़ करना है। तो देयर इज़ ए कप, तो कप क्या है? नाउन। तो हमें कप के अनुसार वर्ब का यूज़ करना है। कप सिंगुलर है तो हमने वर्ब सिंगुलर कर दिया, इज कर दिया। Okay, there is a cup on the table. दूसरे सेंटेंस में हमने देखिए आर कर दिया, there are cups on the table. क्यों? क्योंकि कप्स यहाँ पर प्लूरल हो गया, इसलिए हमने आर का यूज़ कर दिया। हमने बताया प्रीपोजिशन, एडवर्ब, इन्फिनेटिव के पहले जो नाउन प्रोनाउन होता है उसी के अनुसार वर्ब का यूज़ किया जाता है, ना कि बाद में। तो नाउन, जो नाउन प्रोनाउन है वो प्रीपोजिशन के बाद वाला नहीं होना चाहिए, पहले वाला। There is a match tomorrow, तो टुमारो क्या है? एडवर्ब, और एडवर्ब के पहले हमने देखा नाउन मैच, ये सिंगुलर है, इसलिए हमने इज़ का यूज़ कर दिया। चौथा सेंटेंस है there is no food to eat, तो टू ईट इन्फिनेटिव है, इन्फिनेटिव के पहले जो नाउन है फूड वो सिंगुलर है, इसलिए हमने इज़ का यूज़ कर दिया। There are books to read, to read क्या है? इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव के पहले जो नाउन है वो प्लूरल है, इसलिए हम, इसलिए हमने आर का यूज़ कर दिया, यानी प्लूरल नाउन है तो प्लूरल वर्ब भी आएगा। तो ये सारी चीज़ें आप समझ सकते हैं। और मैंने आज आपको तीन चार पाँच पॉइंट जो भी समझाए उसको ध्यान में रखिए, यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। और अब कुछ एक्सरसाइज है मैं आपको दे देता हूँ, उनको करिएगा। यहाँ पर कुछ एक्सरसाइज हैं, करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंसेस, यानी इन सेंटेंस को आपको करेक्ट करना है। Not only she but all her sisters has been married. यहाँ पर कुछ चीज़ें गलत हैं, चाहे वर्ब को लेकर गलती हो या फिर और किसी चीज़ को लेकर गलती हो, उसको आपको ढूंढना है और सेंटेंस को करेक्ट करना है। ओके, अगर आपको कोई सेंटेंस समझ में नहीं आता तो आप इसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर कोई सेंटेंस आपको समझ में नहीं आता तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, उसका मैं आपको ज़रूर सोल्यूशन दूंगा। और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों में। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। जो कमी सही लगा, जो कमी कमी लगा, कुछ भी मतलब अगर आपको लिखना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।